आप जाकर ऑडिटोरियम में बैठते हैं और पहले कुछ सीन देखकर कहते हैं, ऐसा ही है, ये ऐसा करेगा। जब आखिरी सीन आया, कुछ बिल्कुल अलग हुआ। तब आप बाहर आएँगे और बोलेंगे, वाह, क्या शानदार फ़िल्म थी। तो मुख्य रूप से आप ये कह रहे हैं कि अगर आपकी सभी भविष्यवाणियाँ गलत हो जाएँ तो ये शानदार है।
So don't try to match fix your life.
नमस्कारम सद्गुरु, मेरा नाम मुस्कान बाफना है और आपसे मेरा प्रश्न ये है कि जीवन में कई बार हम ऐसी स्थिति में होते हैं जहाँ हम नहीं जानते कि आगे क्या होगा, हम नहीं जानते कि अभी क्या हो रहा है, हम बिल्कुल अंधकार में होते हैं और उस समय हमारे दोस्त, माता-पिता हमें ये सुझाव देते हैं, सकारात्मक रहो।
ओ,
लेकिन जब मैं नहीं जानती कि क्या चल रहा है तो मैं सकारात्मक कैसे हो सकती हूँ? और उस समय स्पष्टता सकारात्मकता से ज़्यादा महत्वपूर्ण लगती है, तो हम इन दोनों को क्या जगह दें?
जिसे वे सकारात्मकता कह रहे हैं, वो आत्मविश्वास है। आत्मविश्वास रखो, चिंता मत करो। स्पष्टता के बिना आत्मविश्वास एक आपदा है। ठीक है? हाँ। अगर आप स्पष्ट रूप से नहीं देख सकते तो कम से कम आपको हिचकिचाना चाहिए। अगर आप आत्मविश्वासी हैं तो आप किसी चीज़ से टकराने वाले हैं। कभी-कभी आप संयोग से बच सकते हैं, मगर आपको राह में क्या मिलेगा आप नहीं जानते। तो ये सकारात्मक, नकारात्मक होने की बात नहीं है। महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अपने जीवन के इस चरण में आपको बस इस जीवन को ऊँचा उठाने पर ध्यान देना चाहिए। इसकी चिंता मत कीजिए कि उससे क्या मिलेगा। आपको ये चिंता नहीं करनी चाहिए कि ये जीवन आपको क्या देने वाला है। जो मिलेगा वो आज के समय पर और जीवन के कई दूसरे पहलुओं पर निर्भर है।
But
लेकिन अगर ये जीवन ऊँचा उठ चुका है तो ये कुछ महत्वपूर्ण लाभ ही देगा। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि वो क्या देगा। कौन जानता है? शायद आप कलाकार ना बने, शायद आप इंजीनियर बन जाएँ, शायद आप डॉक्टर बन जाएँ, शायद आप कुछ और बन जाएँ। कौन परवाह करता है?
as long as you enhance this life, something worthwhile will come out of it.
अगर आप इस जीवन को ऊँचा उठाते हैं तो इससे कुछ महत्वपूर्ण निकलेगा। आखिर में क्या होगा? आखिर में क्या होगा? वही चीज़। अंत में जैसा कि हमने आपको बताया, ऐसा हुआ। अमेरिका में एक कट्टर अपराधी को मृत्युदंड दिया गया। इलेक्ट्रिक कुर्सी द्वारा मृत्युदंड। तो हमेशा आखिर में पादरी आता है। तो पादरी आया और उसने कहा, मेरे बेटे, बस मुझे बताओ कि मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ। तुम जो चाहोगे मैं करूँगा। बिना किसी पछतावे के अपराधी बोला, फादर, जब वो प्लंजर खींचे तो प्लीज़ मेरा हाथ पकड़ लेना। तो बहुत सकारात्मक।
इसे देखने के तमाम तरीके हैं। मेरे पास एक भयंकर चुटकुला था, मैंने उसे ठीक ठाक बना दिया ताकि वो इस संस्थान के हिसाब से हो। देखिए, जब मैं जानता नहीं कि भविष्य क्या है तो यह बहुत गहरी बात है, क्योंकि कोई नहीं जानता कि भविष्य क्या है। क्या आप जानते हैं कि अगले पाँच मिनट में क्या होने वाला है? नहीं। नहीं सद्गुरु, मेरा ज्योतिषी। क्या आपका ज्योतिषी जानता है कि उसके जीवन के अगले दस मिनट में क्या होने वाला है? क्या वो जानता है? नहीं। वो अपने जीवन के दस मिनट के बारे में नहीं जानता, मगर आपके पूरे जीवन के बारे में जानता है। ये एक शानदार चीज़ है।
So,
तो आप भविष्य नहीं जानते। सौभाग्य से क्या यह बहुत अच्छी चीज़ नहीं? मान लीजिए आप अपना सारा भविष्य जान जाते हैं, तो क्या आप अभी आत्महत्या नहीं करना चाहेंगे?
huh?
क्या यह अच्छा नहीं है कि इतने बड़े दिमाग के बावजूद आपको नहीं पता कि अगले पल क्या होगा? हेलो? क्या यह शानदार नहीं है? क्या आपने कभी सस्पेंस थ्रिलर फ़िल्म देखी? देखी? देखिए, अभी लोकल थिएटर में एक बहुत शानदार अच्छी सस्पेंस थ्रिलर लगी हुई है, जो आप में से किसी ने नहीं देखी और मैंने देखी। क्या मैं कहानी सुनाऊं? ठीक है, पूरी कहानी में बहुत समय लगेगा तो मैं बस उसका आखिरी सस्पेंस वाला हिस्सा सुनाता हूँ। ठीक है? सुनाऊं? नहीं। क्यों? क्योंकि सस्पेंस का मतलब यह होता है।
Like this,
आप जाकर पोस्टर देखते हैं, अरे ये बंदा मेरे ख्याल से ये ऐसा करेगा, वो आदमी वैसा करेगा, अरे निर्देशक ये है, शायद ऐसा ही होगा। फिर आप अंदर जाकर सभी स्टिल तस्वीरें देखते हैं और कहते हैं, ये आदमी ज़रूर ऐसा करेगा, वो आदमी वैसा करेगा, तरह तरह के अनुमान। आप जाकर ऑडिटोरियम में बैठते हैं और पहले कुछ सीन देखकर कहते हैं, ऐसा ही है, ये ऐसा करेगा, लेकिन वो कुछ अलग करता है। फिर आप बोले, वो वैसा करेगा और वो कुछ अलग करता है। आपने कहा ऐसा होने वाला है और कुछ और हो गया। आधी फ़िल्म के बाद आप अपने दोस्त से चर्चा करते हैं, आखिरी सीन निश्चित रूप से ऐसा होगा। जब आखिरी सीन आया, कुछ बिल्कुल अलग हुआ। तब आप बाहर आएँगे और बोलेंगे, वाह, क्या शानदार फ़िल्म थी। हाँ, आप वहाँ गए, बैठे, पहला सीन देखा और कहा, यही होने वाला है, और आखिरी सीन में वही हुआ जैसा कि अधिकांश फ़िल्मों में होता है।
and you said movies,
तब आप बाहर आएँगे और बोलेंगे, ये अच्छी नहीं थी, है ना? तो मुख्य रूप से आप ये कह रहे हैं कि अगर आपकी सभी भविष्यवाणियाँ गलत हो जाएँ तो ये शानदार है।
So essentially what if all your predictions go wrong, it's wonderful.
अगर आपकी सभी भविष्यवाणियाँ सच हो जाएँ तो ये अच्छा नहीं है।
If all your predictions it's not good.
तो मैं पूछता हूँ कि आपके जीवन में क्या बुराई है?
Then I'm asking, what's wrong with your life?
आपका जीवन शानदार है।
Your life is
आप कुछ भी भविष्यवाणी कर सकते हैं, वो सब गलत गलत और गलत होता है।
it all goes wrong, goes wrong, goes wrong.
शानदार शानदार शानदार।
Wonderful, wonderful, wonderful.
एकमात्र समस्या है, आप सस्पेंस का आनंद लेने की काबिलियत खो चुके हैं। यही आपकी एकमात्र समस्या है। हाँ?
You want to know the end, you're a match fixer.
आप अंत जानना चाहते हैं। आप एक मैच फिक्सर हैं। हाँ आप एक मैच फिक्सर हैं। आप खेल खेलने से पहले नतीजा जानना चाहते हैं, मैच फिक्सर या नहीं? आज मैच फिक्सिंग इस देश में अपराध है, आप जानते हैं? तो अपने जीवन को पहले से तय करने की कोशिश मत कीजिए। देखते हैं क्या होता है।
<laughs>
जो भी हो, आप यहाँ खाली हाथ आए थे और खाली हाथ जाएँगे तो क्या फ़र्क पड़ता है? एकमात्र चीज़ है, क्या आपने अपने जीवन के अनुभव को पर्याप्त गहरा, पर्याप्त तीव्र बनाया? बस इतना ही है। होना क्या है? तो कल क्या होगा? कल क्या होगा? मैं आपको एक सरल चीज़ बताता हूँ। जीवन की सबसे अच्छी चीज़ यह है कि कल कभी नहीं होता। हाँ, अगर आप जानते हैं कि अभी जो है उसे कैसे संभालना है, तो आप जान जाएँगे कि अपने पूरे जीवन को कैसे संभालना है। अगर आप जानते हैं कि इस पल अपने विचार, अपनी भावना और अपने शरीर को कैसे संभालें, तो बाकी बाहरी नाटक चलता रहेगा। लेकिन अगर ये ऐसा है तो ये आनंदित और शानदार होगा, चाहे आपके आसपास जो भी नाटक हो रहा हो। हाँ, अरे अगर ऐसा हुआ तो, अगर वैसा हुआ तो। हाँ, वो सभी चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन आप यहाँ जीवन का अनुभव करने आए हैं, जीवन से बचने नहीं, है ना? क्या यह बात पक्की है? क्या यह बात पक्की है? क्या आप अभी म्यूज़ियम जाना चाहते हैं? नहीं नहीं नहीं, अरे आप मेरे प्रश्न को गलत समझ रहे हैं। आप कला के छात्र हैं। नहीं नहीं, मैं आपको म्यूज़ियम देखने जाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। क्या आप खुद एक कलाकृति के रूप में म्यूज़ियम जाना चाहते हैं इसी वक्त? नहीं, ये जीने का समय है। जीने का अर्थ है आप नहीं जानते कि कल क्या होगा। कुछ भी हो सकता है। आप या तो उसे लेकर उत्साहित होंगे या आपको उससे डर लग सकता है। आप उससे डरते हैं क्योंकि आपने पहले ही तय कर रखा है कि क्या होना चाहिए। आप डरते हैं कि जो आप सोचते हैं वो नहीं होगा। लेकिन पहले तो मैं आपसे पूछता हूँ, आप सोच क्यों रहे हैं कि क्या होना चाहिए? अगर आप प्रक्रिया के प्रति समर्पित हैं तो जो प्रक्रिया हम कर रहे हैं उसके अनुसार कल जीवन करवट लेगा।
हाँ, इसके कई आयाम हैं। अगर आप सभी को खोजें, अगर आप सिर्फ अपनी बायोलॉजी को खोजें, तो जीवन एक तरह से घटित होगा। मतलब अगर आप अपने भौतिक रूप, अपने शरीर पर अधिकार कर लें, तो 15 से 20 प्रतिशत जीवन और भाग्य आपकी मर्जी से घटित होगा। अगर आप अपने मन, अपने विचार और भावना पर अधिकार कर लें, तो आपके जीवन और भाग्य का 50 से 60 प्रतिशत आपके हिसाब से होगा। अगर आप अपनी जीवन ऊर्जा पर अधिकार कर लें, तो आपका जीवन और भाग्य 100 प्रतिशत आपकी मर्जी से चलेंगे। चुनाव आपका है।